वेल्कम बैक टुवे चैनल तो फ्रेंड दिवाली आ चुकी है दिवाली में लोगों का आना जाना बहुत ही कॉमन बात है और उनको आपको नास्ता देना भी कॉमन बात है तो क्यों नाइक ऐसा नास्ता बना कर रखा जाए जो 15 दिन तक खराब नहों तो आज हम ऐसा नास्ता के लिए हमने लिया है मूं की दाल और इस तरह से हमने जो मूं की दाली इसको अच्छे से सोक करके लिया कम से कम ओवरनाइट आपको इसको सोक कर लेना है अगर आपको इतना टाइम नहीं है तो कम से कम चार गंदे तो आपको इससे अच्छे से सोक करना है और फिर इसके बा बड़ी वाली और यह हमने लिया है कुटी होई लाल मिर्च आप चाहे तो पिसी भी ले सकते एक चमज गरम मसाला 25 दाने मेथी के लिए हैं साबुत मेथी के और इधर हमने लिया है दो खंड में करके धनिया को एक बड़ा चमज इधर हमारी एक बड़ा चमज भरकर बड़ी जो बहुत क्रिस्पी और क्रिंची होने के साथ 15 दिन तक बिल्कुल भी खराब दी होगी तो मैं जिस चीज से बना रही हो उसी चीजों से बनाईएगा उसी टिप्त को फालो कीज़ेगा आपका रिजल्ट बहुत ही अच्छा हैगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगी मिकसी का जाल लेडे और ताल को फिर लेंगे डाल में बिल्कुल फानी नहीं होना चाहिए अगर पानी होगा तो आपका ना किल्द के लिए तो दिखाnica कितनी दर्दलि जाहिए ञादा लेकान आपके साथ के leads लिए हैं तो दिखेंड़ कहते लिए और दाल को पाने कितना बवाई रख आपको दिखानेने और कर मैंफे रख देगे और पहले हम आठा लगाता का रिखते हैं हूं ग्रपतन इसमें डाला गरम पूरा धालता पूरा इसके अंदेर डालने के बाद हम लेंगे अजवाइन जो इत्वास बड़ा चमच है इस तरह से और इसको अच्छा डालना यह अच्छा टेस्ट लाएगा फिर इसके बाद अब और आपने हाथ से इसको मिस्ट करेंगे और इसको अच्छे से मसल लेंगे ताकि सारा मोवन हमारे आते के अंदर लग जाए तो फ्राइन अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया इस तरह से ले रहे तो देखें बंद रहा है अगर आपका नहीं बंद रहा है तो आपको इसमें थोड़ा से ओवन और डालने की जरूरत तो अब थोड़ा थोड़ा सा पानी एड़ करके इसका एक अठा लगा लेंगे और आठा इस तरह से देखिए मसलते मेरे आता को लगा लिया है और अब हम इसको कवर करके रख देगे और जब तक हम अपनी श्टफिंग बनाएंगे तब तक यह अच्छा से फूल जाएगा तो चलते हैं गयास की तरफ और फटाफर से बनाते श्टफिंग तो फ्रेंट आगे हैं गयास की तरफ और हमने एक पैन लग दिया है और श्टफिंग मुलाने के लिए जो आपको तेल यूज करना है वो होना चाहिए राई का तेल यानि कड़वा तेल और यह हम डालेंगे लंबसम 50 ग्राम तेल ताकि हमारी श्टफिंग खराब ना हो तो इ इस तरह से देखे धुआ निकलने लेगेगा तो हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चमज भरकर हींग का बहुत ही स्टॉंग फ्लेवर है और आपको हींग जरूर डालगी है फिर इसके बाद अपने मेथी के दानी डालेंगे और इसके साथ ही अब इसमें हम डालेंगे बेसन और बेसन डालकर अच्छे से भूल लेंगे बेसन को धीमी धीमी आस्तर खुसबू आने तक भ्यून ना है बेसन हम इसलिए डालने ताकि जो हमाई डाल का मौशर हो वह बेसन अच्छे से सोक लेता है और जो हमाई श्टफिंग होती है बहुत जड़ा राय बनती है तभी हम इसको सेव कर पाते हैं तो इस तरह से हमने दो वड़ा चमज बेसन लिया है और इसको हम अच्छे से भूल लेंगे तो बेसन को भूंडे में बिल्कुल भी टाइम ही लगता है मुश्किल से एक नग लगता है और बराबर कंटीन्यू चलाते रहिए इस तरह से और अब इसम में हम डालेंगे अपना हल्दी पाउडर फिर इसके बाद जाएगा लान मिर्च पाउडर जो हमारा कुटा हुआ है आप पिसा हुआ भी दे सकते हैं इसके बाद जो हमने धनिया रखी थी वह हम इसके अंदर आट करतेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे कि जानेगे और अब इस में डालेंगे एक चमाई जीरा तो ये चम pact जीरा डालेंगे जो पिसा हुआ है और जीरा डालकर अच्छे से भौल लेंगे और इसे के साथ अब आप इसमें डालेंगे गरममसाला कि हमारा एक बड़ा चम मत है इसको भी एटकर देंगे और सारी चीजों को हम अच्छे से भोल लेंगे तो देखिए मसालों की और वेशन की धीमी धीमी सी खुच्बू आने लगी है और जब आपका किचन बिलकुल महकने लगे वेशन और मसालों की खुच्बू से तब आपको इस पर दाल एट करनी है तो फ्रेंट अब हम इसमें कर देंगे को सारी कि साथी जो हमें पीज के रख है है और दाल को अच्छे से इसके अंदर मिख कर लएका निगे सारी चीज़ों के साफ और गाल को हमें दो मिल्स तक हमारे तो देखें पीन कर Ce when जो था उससे हमारी डाल बिल्कुल देखे ड्राइ होना अभी से शुरू हो चुकी है और सारी नमी हमारा बेशन खीच लेगा तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंड देखे डाल इतनों अच्छे से ड्राइ हो चुकी है और ये कमाल बेसन का ही है अगर आप बेसन नहीं डालते हैं मूं की डाल बिलकुल पानी पानी सी हो जाती और आप इसे पकने में बिलकुल ही टाइनी लगेगा मुस्किल से एक नट लगेगा अब इसमें निवू का रस भी डाल सकते हैं या वाइट बिलेगर भी डाल सकते हैं और इसे हम डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें दो सीक्रेट चीछ जाएगी जो आपकी जो कचोड़ियों की खुस्द्वू दूसरे तक पहचा देगी तो वह आपको जुरूर आट कर अच्छे से मसलते विसके अंदर आट करेंगे यह दोनों चीजे डालने से इतना अच्छा टेस्ट आता है हमारी कचोड़ियों में वह मैं आपको बता नहीं सकती जब आप बनाएंगे तो आपको महसुस होगा तो आप हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और आपने एक चीज काली खाने के बाद एक बिल्कुल अच्छा सा टेस्ट आपके मुग पर बाद रहता है उसके लिए हम डालेंगे कुटी होई दर्दिरी काली मिर्च तो फ्रेस आपको कुटना है काली मिर्च को तो इस तरह से दिखे मैं कूट लिया है और दस से पंदरा दाले थे और मोटा को अच्छे से मिक्स कर लेना है और यह देखे हमारी रेडी हो चुकी अब चलिए हम फटाफट कचोड़िया बनाना शुरू करते हैं आटा भी हमारा अब तक अच्छे से सेट हो चुका होगा यानि फूल गया होगा तो इस तरह से देखे हमारी जो श्टफिंग है कितनी अ हम आगे की त्यारी कर लेते हैं और आपने आटे को चेकरते हैं तो यह देखें आटा हमारा अच्छे से गया है फूल और अब हम इससे काउंटर पे ले लेंगे और इस तरह से मस लेंगे थोड़ा सा एक दो पंच करेंगे बस और आटा हमारा रेडी हो जाएगा और यह देखें रेडी हो जगा है अब इसके छोटे-छोटे से पार्ट करेंगे तो आईए इसके छोटे-छोटे से कर लेते हैं तो इससे क्या होगा जो हमारी कचोड़ियां है वह एक साइची बनेंगी तो इस तरह से हम इसके पार्टिशन कर लेंगे और अब इसको अपने वर्टन के अदर टास्टर कर लेते हैं और एक लेंगे और इसको अच्छे से गोल करेंगे और यह कचोड़ियों को बनाने के लिए आपको बेलन की भी जुरूरत नहीं पड़ेगी आप इसे हांथी से बना पाएंगे तो जो लोगों को डर लगता है कि उनकी कचोड़िया फट जाती है उनके लिए तो यह कचोड़िया बहुत ज्यादा आसम होने वाली है ज्योंके कि इसमें की जुरूरतहीन तो इस तरह से हम इसकी कटोरी बनाएंगे है को फटमलत इसको हमें इस तरह से कटोरी बना लए जाइनों चालिया सईहने उसका यहे जाहिए कि बीच में मोटी रखनें आपको किडारे क्डारे को इस तरह से पथला करना है अशे दीटेस victim होना च अच्छा है फिल कर सकते तो इसमें अच्छा से फिल कीजिए मैलेस में हरा धन्या और हली मिर्च नहीं डालिए ताकि यह लंबे सुब्स तक खराब नहीं अगर आप इसे श्टोर करना चाहते तो मट डालिए मैं आपको फिर से बता रहीं यह बार तो अच्छा से हम इस तरह स करना है तो अब मैं इसके साइडयो को करकर के इसको उपड़ कि तरह लुक में पर्थ यह विल नहीं परत है तो जो लोग बैल नहीं पार टे उनके लिए तो भीत आराम दायक है यह कि इसमें बेलनें का धंजाटी रही है तो इस तरह से जो ए्श्टर आता होगा इसको हम इस तरह से खीष्ट लें और पोटली के साइड में तयार कर लेंगे और ईस तरह से और पोटली तो परफेक्ट गोल कचोड़ी हमारी बनकर रेडी हो चुकिए और इसी तरह आपनी सारी कचोड़ी को बना लेंगे फिर आपको दिखाते हैं तो देखिए कहीं से भी निकली नहीं है और अच्छे से अमने फिल भी किया है ऐसा नहीं कि हमने अमाउंट में इसे फिल नहीं किय है और इस तरह से बिलकुल राउंट सेव में कोई भी गयस नहीं कर पाएगा कि आपने इसे बेला नहीं है तो परफेक्ट कचोड़ी बनाने की रेस्पी से कर भी अगर पसन आए तो वीडियो को लाइक कर देना तो इस तरह से मैं सारी कचोड़ी बना लेती फिर आपको दि अच्छा से डाल देना है बिलकुल हलके हलके हाथों से तो पहले हम बड़ी बड़ी फ्राई करेंगे फिर हम छोटी आजी बनाएंगे तो इस तरह से कचोड़ी को धीमे देने पकने देंगे और साइब में एक छोटी भी लग देते हैं और विना टच्कियों हम तीन मिलों तक इसे पकने देंगे जब तक यह अच्छा से किरुफी नहीं हो जाती है तो दीमी धीमी आश्या है यह ज़ोगे रहा है तो देखिए यह 3 अट बाद यह अच्छा से पूल चुकी है तो अब हम इसकी साइडों को वदल देंगे इस तरह और जब यह 20 से क्रैक होने लगती तो समझ घैए कि अच्छ से डन हो चुकी है और यह रिखे किता अच्छा करना आगया तो इस तरह से हम इसको चेंच कर देंगे और दूसरी साइड से बिंता हो दिखाए इस तरह से जब क्रेक होती तो बिल्कुल हलवाई जैसी बनती है तो इस तरह से दिखें हमाई कचोड़ी डन हो गई है और आप हम इसको निकार कर रख लेंगे और बाखी बच्ची कचोड़ियां भी इसी तरह से बिल्कुल फ्राई कर लेंगे फिर आपको लाश्ट कचोड़िया करें से चुकी है कितनी ठाऊ कितनी फोली से बच्चोड़ी से चोड़ी कि फूली सेंगे कोई से आप पाइया कि अहीं गया लोगी दीखाते हैं अन्दा से दिखाती गण। विल्कुल पोद्कूल थिया देखि कर लीजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तक अपना ख्याल लगें वीडियो को लाइक कर दीजेगा और यह खसता का चोडिया दीवाली पर जरूर बनाईएगा और अपने महमानों को खिला कर खुष कीजिएगा और वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो फ्रीज एक लाइक दीजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में लोगों में सेल कर दीजेगा और यह खसता का चोडिया बहुत ही ज्यादा फूली फूली सी और भरी भरी सी बनी है तो मिलते हैं लेक्स वीडियो में टेक के